नहीं, मुझे लगता है कि इस देश का दुर्भाग्य भी है और हमारे भी दुर्भाग्य है कि ऐसे घटिया बयानों पर हमें चर्चा करनी पड़ती है और यहाँ टिप्पणी भी करनी पड़ेगी। भारत की सेना और भारत की सरकार, उनमें कभी इतनी संवेदनहीनता आ जाएगी किसी भी सरकार में कि वो उसका राजनीतिक लाभ के लिए अपना नुकसान कराएंगे, ये मैं नहीं मानता हूँ। जो ऐसा मानते हैं, मैं मानता हूँ कि वो मानसिक तौर पर बीमार है। मेरा ये मानना है कि इस तरह की चर्चा ये करना ही मानसिक बीमारी का लक्षण है। भारत की सेनाएं अपने आप के ऊपर हमला करवा लेंगी या भारत की कोई सरकार, राजनीतिक दल, जवाहरलाल नेहरू से लेकर नरेंद्र मोदी तक, मैं ऐसा किसी कीमत पर नहीं मान सकता। मैं इस देश का नागरिक हूं, इस देश की संप्रभुता सर्वोच्च है। अनंतनाग, जो कोकरनाग में जो सब कुछ हो रहा है, वहां के बारे में चूंकि होता क्या है कि बहुत सी चीजें हमें जानकारी नहीं होती, उस इलाके को लेकर पहले समझना चाहिए। 5 अगस्त 2019 के बाद जब से 370 हटा है, उस जगह पर आतंकवादी घटनाएं बहुत कम हुई। जो युद्ध की स्थिति नहीं होने पर भी हमारे सैनिक वो अपने जान गंवा बैठते थे, वो बहुत कम हो गया। जो नागरिक मारे जाते थे वो बहुत कम हो गया। पत्थरबाजी तो सुनने में नहीं आती है, लेकिन ये सच है कि इस्लामिक आतंकवाद, वो भी पाक स्पॉन्सर्ड इस्लामिक आतंकवाद, वो भारत के लिए चुनौती है। भारत बातचीत तो कर ले, किससे करे? हाफिज सईद से कर ले या कोई और ऐसा व्यक्ति हो। अब मैं क्यों ये कह रहा हूं, क्योंकि वहां सरकार है नहीं, किससे बात करें भाई? कोई एक प्रधानमंत्री हो, वहां अभी भी कार्यवाहक प्रधानमंत्री के भरोसे चल रहा है। आईएसआई और सेना में भी अब नहीं पता है कि कौन ताकतवर हो। पहले होता था कि चलो वही कोई ताकतवर हो, तानाशाह टाइप हो जाए, वही चलो सत्ता संभाल लेगा। भारत की पॉलिसी बिल्कुल दुरुस्त है, गोली बोली एक साथ नहीं चल सकती। ये सारे प्रयोग फेल हो चुके हैं। जिस दिन ये स्थिति होगी कि पाकिस्तान में बात करने की कोई स्थिति में होगा, उस दिन बात करेंगे। लेकिन आज चाहे सीमा के इस पार चाहे सीमा के उस पार, भारत सक्षम है, वो कार्रवाई हो भी रही है। अभी बारामूला में दो आतंकवादी निपटाए जा चुके हैं और मैं मानता हूं कि जो कोकरनाग में भी गुफाओं में छिपे बैठे हैं वो बचेंगे नहीं। भारतीय सेना इतनी सक्षम है और ऐसे ऑपरेशंस के बीच में जो लोग उम्मीद करते हैं, ऑपरेशन चल रहा है। भारतीय जनता पार्टी की केंद्रीय चुनाव समिति का कार्यक्रम था, उसमें उन्होंने जी ट्वेंटी की सफलता के लिए उनका स्वागत किया। वो कोई ऐसा सार्वजनिक कार्यक्रम नहीं था कि जिसमें फूल बरसाए जा रहे थे और अलग से कोई योजना बनाई गई थी। ये पूरी तरह से राजनीतिक स्तरहीन बयान है, विपक्ष को इससे बचना चाहिए।
Amar Ujala अब आपके टीवी पर भी। अपने स्मार्ट टीवी पर यूट्यूब पर सर्च करें Amar Ujala, channel subscribe करें और देखें ताज़ा खबरें, वो भी एचडी क्वालिटी में। और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि हर खबर हो आपके घर। Amar Ujala, निष्पक्ष, निर्भीक, निरंतर।